फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा आपकी जो गाभिन गाय भैंस हैं उसको मोटी तगड़ी करने का वैज्ञानिक तरीका, यानी साइंटिफिक मेथड से कौन सी दवा किस विधि से देनी चाहिए, कैसे देनी चाहिए, पूरी डिटेल से आपको बताया जाएगा। वीडियो को स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना, वीडियो पूरी देख लेंगे पूरा प्रॉपर नॉलेज आपको मिल जाएगा। सही मेथड से मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से कौन सी दवा देनी चाहिए। यदि देखो आपकी जो गाय भैंस हैं जब प्रेग्नेंट हो जाती हैं यानी गाभिन हो जाती हैं, तो गाभिन होने के बाद में गाय को अच्छी दिखने के लिए, अच्छी शाइनिंग के लिए और किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो यानी वीकनेस ना हो, तो आपको क्या देना चाहिए। रही बात यदि आपकी जो प्रेग्नेंट गाय भैंस है वो यदि मोटी तगड़ी व अच्छी शाइनिंग या उसका अच्छा बॉडी वेट नहीं होगा तो डिलीवरी के समय बहुत ही ज़्यादा दिक्कत देखने को मिलती है। इसलिए बेटर यही है कि आप जो प्रेग्नेंट जो आपकी गाय भैंस है उसको कुछ इस तरह की दवा दें ताकि आपकी गाय भैंस डिलीवरी के टाइम या लास्ट स्टेज में बीमार न हो। बहुत से इस प्रकार की गाय भैंस हैं जो लास्ट स्टेज में बीमार हो जाती हैं, बैठ जाती हैं या डिलीवरी के बाद में उसे दिक्कत हो जाती है, एनर्जी डाउन हो जाती है, प्रॉपर जेर नहीं डाल पाती हैं, डिस्टोकिया, टोर्सन अदर जो केस में चली जाती हैं, बहुत सी ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो इस तरह की सभी दिक्कतों से यदि आप उसे बचाना चाहते हैं तो आप अपनी गाय भैंस को जो मेडिसिन बताई जाएंगी वो देंगे तो आपकी मोटी भी होगी, तगड़ी भी होंगी, अच्छी शाइनिंग भी लाएगी और आप अन्य बीमारियों से भी इसे बचा सकते हैं। सबसे पहले तो देखो मैं आपको बताता हूँ, जब यदि आपकी गाय, यदि आपने AI व नेचुरल करवा लिया, प्रेग्नेंट हो गई, 3 महीने में आपने चेक करवा लिया कि आपकी गाय गाभिन है, तो उस स्थिति के दौरान आप जो फेनबिंडाजोल यानी पेनाक्यूर टेबलेट जिसके अंदर साल्ट है फेनबिंडाजोल, ये 3 ग्राम की एक बोलस आती है फेनबिंडाजोल, जिसे पेनाक्यूर नाम से बोलते हैं, ये आप उस गाय या भैंस को आप एक दे देनी है, यानी सुबह खाली पेट, क्योंकि यदि इंटरनल पैरासाइट होंगे तो आपकी गाय भैंस कभी भी मोटी तगड़ी नहीं होगी और ये देना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप ये देंगे तो उसमें पलने वाले बच्चे को भी कई बीमारियों से आप बचा सकते हैं, ताकि उसी की भी साथ साथ में डिवर्मिंग हो जाए, तो ये भी आपको देनी है। रही बात आप जैसे 3 महीने में देते हैं तो उसके बाद में आप छठे महीने में भी आप इसको एक बार और खाली पेट एक बार और दे देनी है, यानी ब्याउत के अंदर अंदर आप यदि आप 2 बार इस बोलस का प्रयोग कर लेंगे तो आपको जो गाय भैंस हैं वह कई बीमारियों से बच सकती हैं और अच्छी मोटी तगड़ी भी होंगी। और उस स्थिति के दौरान आप अपनी गाय भैंस को जैसे लग रहा है कि आपकी, जैसे आपने ये दे दी, डिवर्मिंग करवा दी, तो जैसे यदि आप डिवर्मिंग कराते हैं तो उसके बाद में आपको मैं बताता हूं कि जो एक डोजी लीव फोर्ट आती है, केरस कंपनी की, ये आप दे सकते हैं। देखो मैं ये बताता क्यों, देने के लिए तो आप सिंपल लीवर टोन भी दे सकते थे, जैसे ली 52 है या अदर जो लीवर टोन है बहुत सी आती हैं, वो लीवर टोन भी दे सकते थे। बट यदि ये लीवर टोन है, ये लीवर का तो काम करेगा ही करेगा, साथ ही साथ यदि आपका जो प्रेग्नेंट पशु है उसको स्ट्रेस में लाने से बचाएगा, यानी किसी भी तरह का कोई स्ट्रेस नहीं होगा। यदि आपका पशु किसी तरह का कोई तनाव में नहीं आएगा या तनाव में नहीं आएगा तो आपके पशु में जो भी यदि आप उसे खिलाएंगे पिलाएंगे तो उससे अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। यदि आप प्रॉपर दाना मिश्रण दे रहे हैं, अच्छा हरा चारा दे रहे हैं, अच्छी उसकी डाइट रख रहे हैं, फिर भी यदि नहीं हो रही है तो आप उसको डिवर्मिंग तो करानी करानी है, साथ में आपको ये देनी। ये आप जब भी डिवर्मिंग कराते हैं तो उसके बाद में लगातार आप इसे 10 दिन यानी 100 ml per day, 50 ml सुबह दे सकते हैं, 50 ml आपको शाम के, लगातार 10 दिन आप इस डोजी लीव फोर्ट का प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं, जो कि एक केरस कंपनी का ब्रांड है, बहुत ही अच्छा है, रिजल्ट भी आपको अच्छा मिलेगा। इसी तरह से यदि आप सेकंड यदि जो डिवर्मिंग कराते हैं छठे महीने में, तो उसके साथ भी आपको जैसे डिवर्मिंग कराते हैं तो उसके बाद में आपको ये दे देनी है। यदि इसके बारे में और भी जानकारी लेनी है तो डोजी लीव फोर्ट के बारे में मेरे चैनल पर डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं। मैं यहाँ पर किसी भी ब्रांड का कोई भी ऐड नहीं कर रहा हूँ, बट जो रिजल्ट मिलता है उसी के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। ये तो आपको करना ही करना है। साथ साथ देखो उस स्थिति के दौरान आपके पशुओं को आयरन्स और विटामिन्स, कॉपर, जिंक, कोबाल्ट इस तरह के एलिमेंट्स की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो आप उस स्थिति के दौरान आप जो एक एलएमबी की आती है Sharkoferrol, ये एलएमबी की जो आयरन टॉनिक है, इसका प्रयोग आप अपने पशु में जो प्रेग्नेंट है उसको दे सकते हैं, बेटर रिजल्ट मिलेगा आपको। सही और सटीक जानकारी के साथ मैं बता रहा हूँ। यदि आप ये देंगे 50 ग्राम आप पर डे के हिसाब से लगातार आप उसे आप 20 दिन तो कंटिन्यूटी देना ही देना है। कब? जब यदि आपको लग रहा है कि तीसरे महीने में आपने करवाई तो 50 ग्राम आप दे सकते हैं, और फिर छठे महीने में, ये दो स्टेज की मैं बता रहा हूँ दवा। एक तो आप तीसरे महीने में जो कंप्लीट कर लेता है उसके बाद में, और छठे महीने में आपको यही जो दवा जो बता रहा हूँ आपको रिपीट करनी है। तो 20 दिन कंटिन्यूटी आप इसको दे सकते हैं। वैसे Sharkoferrol के बारे में मेरे चैनल पर डिटेल सी वीडियो बनी हुई है कि आपके पशु में क्या काम करती है। रही बात जो दूध देने वाले जो गाय भैंस हैं उसमें बेटर रिजल्ट मिलेगा। जो मैंने ये दवाएँ बता रही हूँ उससे आपके पशु का दूध भी बढ़ेगा, किसी भी तरह का दूध डाउन भी नहीं होगा। मौसम चेंज होता है तो भी कोई दिक्कत नहीं, चाहे गर्मी हो, बारिश हो, सर्दी हो, सभी में आप, लेकिन 50 ग्राम से ज़्यादा आप इस आयरन टॉनिक का प्रयोग नहीं करना है। 1 kg तो आपको उसे देना ही देना है। इस बात का यदि ज़्यादा गर्मी पड़ रही है तो उस स्थिति के दौरान पर तो सोने में सुहागा हो जाएगा यदि आप जो ये मेडिसिन यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो।
अब एक और मेडिसिन मैं आपको बताता हूँ, वह भी आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वह है बायोटिन, विटामिन्स एंड जो विटामिन AD के जो आती है वह आपको देनी है। जिस तरह से आप मल्टी स्टार दे सकते हैं। देखो ये मिल जाती है सभी जगह, इसलिए बता रहा हूँ। आने के लिए तो और भी दवा बहुत आती हैं, लेकिन मल्टी स्टार है, ये कहीं पर भी आपको किसी भी क्षेत्र में इंडिया के कोने में आपको मिल जाएगी और रिजल्ट भी आपको अच्छा मिलेगा। तो इससे आप 20 ml per day के हिसाब से, यानी आप 20 ml per day दे सकते हैं। शाम को भी शाम के आप इसे दे सकते हैं। ये भी आपको उस पशु को देनी है। जैसे तीसरा महीना कंप्लीट कर लिया, डिवर्मिंग करवाई, लियोटोन दिया, आयरन टॉनिक दिया, ये विटामिन्स दिया, ये भी कंटिन्यूटी उस पशु को कम से कम आप 500 ml तो देनी ही देनी है। 500 ml यानी 25 दिन आपको इसका प्रयोग करना है। फिर वह ही यही दवा आपको छठे महीने में आपको जो मैंने तीनों तरह की दवाइयाँ बताई हैं ये प्रयोग करनी है। देखो इस तरह का जो प्रैक्टिकली है, मैंने बहुत से जो डेयरी फार्मर हैं, पशुपालक हैं, उनके साथ मैं करवाते रहता हूँ। फिर यदि मेरे को अच्छा रिजल्ट मिलता है तो मैं आपके लिए लेकर के आता हूँ। देखो मैं किसी भी तरह की कोई इस तरह की झूठी बातें नहीं कर रहा हूँ कि यदि आप नहीं देंगे तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। यदि आप देंगे तो आपको ज़रूर न ज़रूर आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। जो आपकी गाय, प्रेग्नेंट गाय कमज़ोर हैं, सुस्त हैं, बैठी रहती हैं, तो इनसे सभी तरह की आपको फ़ायदा मिलेगा। इससे क्या है कि आपकी गायों में अच्छे RBC की मात्रा बढ़ेगी, हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ेगी, आपके पशुओं की लीवर मजबूत होगी, आपके पशुओं की अच्छी बॉडी शाइनिंग लाएगी और आपके पशु में किसी भी तरह के विटामिन, मिनरल्स और अन्य रोगों से भी होने वाली बीमारी हैं उनसे भी आप बच सकते हैं, इनकी डिफिशियंसी से हो तो। अब देखो आने वाले समय में आपको और भी अच्छी से अच्छी वीडियो इसी तरह मिलती रहेंगी। देखो जो भी मैंने बताई है ये दवा आप दे सकते हैं, चाहे आपका पशु कैसा भी हो, कमज़ोर हो, चाहे अच्छा हो या दूध देने वाला हो, सभी में आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। रही बात प्रेगनेंसी के लिए तो बहुत ही अच्छी ये प्रोडक्ट है। नीचे जाके कमेंट में लिखिए, मेरे नए चैनल उनको सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।